पूरी दुनिया में जवान नाम का ऐसा तूफान आया है जिसको रोग पाना किसी की बस की बात ही नहीं है सौ करोड का चोका मानने वाले सारुखान अभी तो बिल्कुल भी नहीं रुकने वाले हैं और ऐसे में सारुखान के स्टाडम को देखे ये कहना बिल्कुल दिलकलत नहीं होगा कि जवान तो बस एक टीजर है, असली ट्रेलर और असली मूवी तो अभी आना बाकी है, आज के इस वीडियो के अंदर आपको बताएंगे कि शारुखान के आने वाले कुछ एसी मूवी जिसके बारे में अगर आपको पता नहीं है, तो वाई जानने के लिए तैयार हो जाओ, पर भाई मूवीस के बारे में बताने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि जिनोंने भी अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक कर दीजिए, और चैनल को तो ज़रूरी सस्क्राइब कर देना, देखिए जवान के बाद सारुखान अबको असली मूवी आने वाली है, जो बॉक्स ओफिस में सारे रेकोर्ड को बस दो ही दिन में चकना चूर करने का ताकत रखती है, और वो है डंकी, वैसे तो ये पिक्चर इसी सार रिलीस होने वाली थी, पर उर्ती उर्ती खवर ये आ रही है कि डंकी के रिलीस जेट को पोस्प करने वाले हैं, और भै अभी ना तो इस मूवी का टाइटल एनाौंस किया गया है, ना ही इस मूवी से रिलीड़ेट कोई भी अफ्जेट्स निकल के आया है, और ना ही इस मूवी के स्टोरी और टॉपिक के बारे में भी रिवील किया गया है, पर भै इतना तो शियोर है, इस बाप बेटी का जोरी बॉक्स ओफिस में कुछ बड़ी तभाई करने वाली है। उसके बाद शारुखान की मच अवेटेड मूवी पठान का सिक्वेल आने बाला है पठान 2। इसके बारे में तो बोलने की कोई जरूरत ही नहीं है। ये एक स्पाई यूनिवर्स की मूवी है तो भाई इसका सिक्वेल तो आना बनता ही है। उसके बाद इंडियन सिरिमा की सबसे बड़ी मूवी आने वाली है। जिसको आने में अभी बहुत टाइम बाकी है। पर भाई excited हो जाए जवान 2 आने वाली है। उसमें कमेंट करके बताना कि आप लोग सारुखान की किस मूवी के लिए ज़्यादा excited है।